Hello everyone, welcome to YouTube channel. आज मैं आपको बताऊंगी assistant professor की वैकेंसीज आई हैं 15 colleges, यूनिवर्सिटीज़ और इंस्टीट्यूट्स की तरफ से। प्राइवेट भी बहुत सारी कवर की जाएंगी, Government भी कवर की जाएंगी। सो एक एक करके हम सभी वैकेंसीज को देखेंगे। सबसे जो पहली वैकेंसी आई है वो कहाँ से आई है? Punjab institute of management and technology की तरफ से। करियर का सेक्शन है, इसमें हम स्टाफ recruitment में जाएंगे तो आपके सामने यह एडवर्टाइजमेंट ओपन होकर के आ जाएगा। डिपार्टमेंट कौन कौन से रहेंगे? M B A, M C A, B B A, B C A, B T T M, P G diploma in digital marketing. Total number of seats रहेंगे 16 और यहाँ पे विद इन 15 डेज आपको अप्लाई करना होगा। आप ईमेल भी कर सकते हैं और आप हार्ड कॉपी भी वहाँ पर भेज सकते हैं, ठीक है। सो ये थी पहली वैकेंसी। उसके बाद हम चलते हैं सेकेंड वैकेंसी पे। सेकेंड वैकेंसी कहाँ से आई है? सरदार वल्लभ भाई ग्लोबल यूनिवर्सिटी की तरफ से। ये अहमदाबाद गुजरात में है। करियर के सेक्शन में जाएंगे तो आपके सामने ये वाला एडवर्टाइजमेंट ओपन हो जाएगा। यहाँ पर डिपार्टमेंट कौन-कौन से रहेंगे? B B A, M B A, B C A, I M C A and M C A program के लिए फैकल्टी पोजीशंस की रिक्वायरमेंट है। 8 डेज़ के अंदर अंदर आपको अप्लाई करना होगा। यहाँ पर गूगल फॉर्म मिल जाएगा। जब आप क्लिक here पे क्लिक करेंगे ना तो आपको एक गूगल फॉर्म मिल जाएगा, उसको फिल आउट करके आपको यहाँ पर अप्लाई करना होगा। यहाँ पर लिंक दिए हुए हैं, ठीक है, आपके डिपार्टमेंट के अकॉर्डिंग आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद हम चलते हैं थर्ड वैकेंसी पे। थर्ड वैकेंसी कहाँ से आई है? पंजाब यूनिवर्सिटी पटियाला से कुछ colleges अफिलिएटेड हैं। इसमें मैंने आपको लास्ट जो बताए थे वो जीएन कॉलेज तक बताए थे। उसके अलावा अभी यहाँ पर दो वैकेंसीज और आ चुकी हैं। कौन-कौन से colleges रहेंगे? सबसे पहला है बाबा परम आनंद कन्या महाविद्यालय संगरूर में है। डिपार्टमेंट कौन-कौन से रहेंगे? English and Punjabi. Last date रहेगी 29 फरवरी। इसके बाद है next college that is L B S Arya Mahila college, ये बरनाला में है, पंजाब में, ठीक है। और डिपार्टमेंट कौन-कौन से रहेंगे? Botany, Punjabi and English. Last date रहेगी 22 फरवरी अप्लाई करने की। यहाँ पे मैं आपको एक ओपन करके दिखा देती हूँ, वेट। यहाँ पे जब आप ओपन करेंगे एडवर्टाइजमेंट को तो आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज ओपन हो जाएगा। इंग्लिश में अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो सामने ही लिंक दिया हुआ है, अप्लाई पे क्लिक करेंगे तो अप्लाई यहाँ से आप कर सकते हैं। और इसकी जो एडवर्टाइजमेंट है वो न्यूज़पेपर में भी आई है। ये देखिए 14 फरवरी को न्यूज़पेपर, दो न्यूज़पेपर है जहाँ पर एडवर्टाइजमेंट आई हुई है। ये भी मैं आपको ओपन करके दिखा देती हूँ। ये देखिए, ये न्यूज़पेपर की एडवर्टाइजमेंट है, यहाँ से भी आप वैकेंसी को चेकआउट कर सकते हैं। सो ये थी थर्ड एंड फोर्थ वैकेंसी जो कि दो colleges से और आई हैं। इसके बाद हम चलते हैं नेक्स्ट वैकेंसी पे। नेक्स्ट वैकेंसी आई है एस ए एल एजुकेशन की तरफ से। ये अहमदाबाद में है। डिपार्टमेंट कौन-कौन से रहेंगे? Computer science and engineering, computer engineering and information technology. 14 February की ये एडवर्टाइजमेंट है। विद इन 7 डेज आपको अप्लाई करना होगा। यहाँ पे आप अपना सीवी भेज दीजिएगा, जब interview होगा तब आपको कॉल आ जाएगी। इसके बाद हम चलते हैं नेक्स्ट वैकेंसी पे। नेक्स्ट वैकेंसी आई है Baba Farid college of management and technology की तरफ से। वॉक इन interview रहेगा assistant professor के लिए मैनेजमेंट के अंदर, कॉमर्स के अंदर एंड इंग्लिश के अंदर। यहाँ पे आप अपना सीवी भेज सकते हैं, कॉन्टैक्ट नंबर दिए हुए हैं। उसके अलावा नीचे मेल आईडी दी हुई है, यहाँ पे आप अपना सीवी भेज सकते हैं। 19 फरवरी को वॉक इन interview होगा।
अगर आपके पास नेट या पीएचडी है तो आप अप्लाई कर सकते हैं, और अगर आपके पास नेट या पीएचडी नहीं भी है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। ओनली मास्टर्स है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि पीएचडी एंड यूजीसी नेट दोनों ही डिजायरेबल है, कंपलसरी में नहीं है। इसके बाद हम चलते हैं थर्ड वैकेंसी पे। थर्ड वैकेंसी कहाँ से आई है? सीतापुर शिक्षा संस्थान सीतापुर, ये उत्तर प्रदेश में है। डिपार्टमेंट कौन कौन से रहेंगे यहाँ पर? BTech, MBA, pharmacy and polytechnic, ये डिपार्टमेंट्स रहेंगे। लास्ट डेट रहेगी 29 फरवरी। यहाँ पर मेल आईडी दी हुई है, आप अपना सीवी यहाँ पर भेज सकते हैं। इसके बाद हम चलते हैं नेक्स्ट वैकेंसी पे। नेक्स्ट वैकेंसी कहाँ से आई है? प्रेसिडेंसी यूनिवर्सिटी की तरफ से आई है। डिपार्टमेंट कौन कौन से रहेंगे? School of computer science and engineering, information science, design, media studies, liberal arts, languages, management, commerce and economics, law, engineering, basic sciences, ये सारे डिपार्टमेंट्स रहेंगे, ठीक है। और यहाँ पे भी आपको अपना सीवी मेल करना होगा, वहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद हम चलते हैं नेक्स्ट वैकेंसी पे। नेक्स्ट वैकेंसी आई है सप्तगिरी कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग की तरफ से। यहाँ पे ये देखिए, यहाँ पे आप ये नेक्स्ट वाला ओपन करेंगे तो आपके सामने एडवर्टाइजमेंट आ जाएगा। करियर के सेक्शन में जाएंगे तो भी ये वाला एडवर्टाइजमेंट ओपन हो जाएगा। डिपार्टमेंट कौन कौन से रहेंगे? Computer science and engineering, artificial intelligence and machine learning, artificial intelligence and data science, data science, cyber security, electronics and communication engineering, electrical and electronics engineering. उसके बाद है master of business administration, master of computer applications, master of commerce, physics, chemistry, mathematics, political science, LLB, Kannada and English. उसके अलावा यहाँ पर कुछ नॉन टीचिंग के हैं, that is system administrator and technical staff, accounts and administrative staff and graphic designers, ठीक है। यहाँ पे भी आपके पास मास्टर्स होनी चाहिए कंपलसरी में, पीएचडी डिजायरेबल है, प्रेफरेबल है, पीएचडी नहीं भी है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, ओनली मास्टर्स है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे ये देखिए मेल आईडी दी हुई है, तो इस मेल आईडी पे आपको अपना सीवी भेजना होगा विद इन टेन डेज। इसके बाद हम चलते हैं नेक्स्ट वैकेंसी पे। नेक्स्ट वैकेंसी कहाँ से आई है? R K D F university Ranchi की तरफ से है। यहाँ पे आप करियर वाले सेक्शन में जाएंगे तो आपको यहाँ पर नीचे एडवर्टाइजमेंट दिखेगा। डिपार्टमेंट रहेंगे mining, engineering, computer science engineering, English and hotel management. यहाँ पर नीचे आप अपना रिज्यूमे भेज सकते हैं, मेल आईडी दी हुई है, इस मेल आईडी पे आप अपना रिज्यूमे शेयर कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद चलते हैं नेक्स्ट वैकेंसी पे। नेक्स्ट वैकेंसी कहाँ से आई है? नादर महाजना संगम एस विलक्ष्मी नादर कॉलेज की तरफ से आई है। जब आप वेबसाइट ओपन करेंगे तो आपको एक ऑप्शन दिखेगा रेगुलर वैकेंसीज नोटिफिकेशन का, उस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एडवर्टाइजमेंट ओपन होकर के आ जाएगा। डिपार्टमेंट कौन कौन से रहेंगे? English, history, physics, chemistry, zoology, computer science and commerce, ये सारे डिपार्टमेंट्स रहेंगे। 55% होने चाहिए मार्क्स मास्टर डिग्री के अंदर। उसके अलावा आपके पास नेट, स्लेट, सेट या पीएचडी इनमें से कोई भी एक चीज़ है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। लास्ट डेट रहेगी 23 फरवरी और शॉर्टलिस्टेड candidates को interview के लिए कॉल किया जाएगा, ठीक है। इसके बाद हम चलते हैं government colleges की तरफ। वेट, सबसे जो पहली वैकेंसी है उसके अंदर डिपार्टमेंट कौन कौन से रहेंगे? English, Hindi, economics, public administration, political science, mathematics, history, journalism and mass communication and commerce, ये सारे डिपार्टमेंट्स रहेंगे। लास्ट डेट रहेगी ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करने की 4 मार्च। आई कहाँ से है ये वैकेंसी? महर्षि दयानंद यूनिवर्सिटी रोहतक की तरफ से आई है। इसी यूनिवर्सिटी के अंदर ही एक और वैकेंसी भी आई है, वो भी मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए, डिपार्टमेंट कौन सा रहेगा? कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग ये डिपार्टमेंट रहेगा। और यहाँ पे जो लास्ट डेट रहेगी ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करने की 29 फरवरी रहेगी और ये कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे अपॉइंटमेंट की जाएगी। सैलरी इसके अंदर भी 57,700 रहेगी। और जो मैंने आपको लास्ट वैकेंसी बताई है इसी यूनिवर्सिटी की, तो उसके अंदर भी लेवल 10 के अकॉर्डिंग ही पे किया जाएगा। 57,700 मिनिमम सैलरी आपकी रहेगी, ठीक है। ये official website है यूनिवर्सिटी की, महर्षि दयानंद यूनिवर्सिटी की। यहाँ पे आप recruitment के सेक्शन में जाएंगे, ये वाला पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको दो एडवर्टाइजमेंट दिखेगी assistant professor की, दोनों ही 13 फरवरी के नोटिस हैं। इन दोनों पे ही क्लिक करके आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। इसके बाद हम चलते हैं नेक्स्ट वैकेंसी पे। नेक्स्ट वैकेंसी में कौन कौन से डिपार्टमेंट्स रहेंगे? Computer science and engineering, electronics and communication engineering और उसके बाद है applied mathematics and data sciences. ये सारे डिपार्टमेंट्स रहेंगे। लास्ट डेट रहेगी एप्लीकेशन सबमिट करने की 18 मार्च, ठीक है। और यहाँ पे हम क्वालिफिकेशन की बात करें, पीएचडी होनी चाहिए, assistant professor ग्रेड 1 हो चाहे ग्रेड 2 हो, दोनों के अंदर ही पीएचडी होनी चाहिए। ग्रेड 1 के लिए अगर आप अप्लाई कर रहे हैं तो पीएचडी के बाद 3 साल का कम से कम आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए। आई कहाँ से है ये vacancy? Indian Institute of Information Technology Pune की तरफ से ये वैकेंसीज आई हैं। ये इसकी official website है। करियर के सेक्शन में जाएंगे तो आपको recruitment नोटिस दिखेगा टीचिंग पोजीशंस के लिए। डिटेल्स पे क्लिक करके आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। इसके बाद हम चलते हैं नेक्स्ट वैकेंसी पे। नेक्स्ट वैकेंसी कहाँ से आई है? इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, ये धनबाद झारखंड में है। डिपार्टमेंट कौन कौन से रहेंगे? Applied geology, applied geophysics, chemistry and chemical biology, chemical engineering, civil engineering, computer science and engineering, electrical engineering, electronics engineering, environmental science and engineering, fuel, minerals and metallurgical engineering, humanities and social sciences, management studies and industrial engineering, mathematics and computing, mechanical engineering, mining engineering, petroleum engineering and physics. ये सारे डिपार्टमेंट्स रहेंगे, ठीक है। और ये रोलिंग एडवर्टाइजमेंट है तो लास्ट डेट कुछ भी नहीं है। क्वालिफिकेशन की बात करें तो assistant professor के लिए आपके पास कम से कम पीएचडी होनी चाहिए। पीएचडी के बाद अगर एक्सपीरियंस है तो अच्छी बात है, नहीं भी है, फ्रेश पीएचडी भी है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। ये इसकी official website है। यहाँ पे आप recruitment में जाएंगे तो फैकल्टी के अंदर यहाँ पे आपको पीडीएफ मिल जाएगी। डाउनलोड डिटेल्स पे क्लिक करेंगे तो पीडीएफ डाउनलोड हो जाएगी। अप्लाई पे क्लिक करेंगे तो वहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट वैकेंसी जो आई है वो आई है Indian Institute of Technology Varanasi की तरफ से।
यहाँ पे आप रिक्रूटमेंट में जाएंगे तो यहाँ पे रोलिंग एडवर्टाइजमेंट दिखेगा आपको, 2024 की एडवर्टाइजमेंट है ये। तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये वाला एडवर्टाइजमेंट ओपन हो जाएगा। डिपार्टमेंट कौन कौन से रहेंगे? Architecture, planning and design, chemical engineering, chemical engineering and technology, civil engineering, computer science and engineering, electrical engineering, electronics engineering, mechanical engineering, metallurgical engineering, mining engineering and mathematical sciences. ये सारे डिपार्टमेंट्स रहेंगे। रोलिंग एडवर्टाइजमेंट है तो कोई भी लास्ट डेट यहाँ पर नहीं है। ग्रेड 1 के लिए आपके पास पीएचडी प्लस 3 इयर्स का एक्सपीरियंस होना चाहिए और ग्रेड 2 के लिए आपके पास अगर ओनली पीएचडी है विदाउट एक्सपीरियंस तो आप अप्लाई यहाँ पर कर सकते हैं। सो ये थी आज की वैकेंसीज। ऐसे ही और वैकेंसीज के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.